नमस्कार, मैं हूँ लीला, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज का विषय है मंदिर में दिया बाती का नेक नियम। अब शुरू करते हैं। हम घरों में तो हर रोज़ पूजा पाठ सुबह शाम करते हैं, दीपक भी लगाते हैं, पर हम मंदिर में हर रोज़ नहीं जा सकते। अगर हम मकर संक्रांति के दिन ये नेक करेंगे तो दीपक जलाने का नेक हमारी तरफ से हो जाएगा। मंदिर में दीपक जलाने से हमारे घर में धन धान्य की कमी नहीं होगी, सब सुख शांति होगी। मंदिरों में दीपक जलाना चाहिए। हमारी तरफ से मंदिर में दीपक जलाया जाएगा। मंदिरों में जो आरती होती है वो आरती हमारे तरफ से मानी जाएगी। और हम आपके साथ मकर संक्रांति के दिन मंदिरों में दिया और बाती लगाने की वीडियो शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो पूरी देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। दीपक लगाने का काम आप माघ में भी कर सकते हैं, बैसाख में भी कर सकते हैं, कार्तिक मास में भी कर सकते हैं। अगर आप मकर संक्रांति पर करेंगे तो इसका ज़्यादा महत्व होगा, इसका ज़्यादा फल मिलेगा। दिया बाती में जो नेक करना है वो है चौदह बाती के पैकेट चाहिए, एक किलो घी लेना चाहिए। इस पैकेट में हम पंजाह ग्राम या डेढ़ सौ ग्राम के चौदह पैकेट भी बना सकते हैं या किलो किलो के पैकेट भी दे सकते हैं। ये आपकी इच्छा है, आपकी समर्थ है, जैसा आपको ठीक लगे आप वैसा भी कर सकते हैं। और आप चाहें तो दीपक में डालकर भी कर सकते हैं, ये आपकी इच्छा पर निर्भर करता है। इसके बाद आप चौदह गुड़ की बेली लेनी है और उसके ऊपर दक्षिणा के रुपये भी लेने हैं। चाहे तो आप दस रुपये भी लगा सकते हैं, चाहे आप एक रुपया भी लगा सकते हैं, चाहे आप सौ रुपया भी लगा सकते हैं। ये भी आपकी इच्छा पर निर्भर करता है, जैसे आपकी समर्था हो ऐसे आप कर सकते हैं। और एक गुड़ का पीस ले लें। आप चाहें तो तिल की मिठाई भी ले सकते हैं, जैसे तिल के लड्डू, तिल की बर्फ़ी। और एक पंजाह ग्राम का घी का पैकेट लें। हर मंदिरों में जाकर मकर संक्रांति के दिन देना चाहिए। हर मंदिर का मतलब जैसे भगवान शिव जी का मंदिर, माँ का मंदिर, विष्णु भगवान जी का मंदिर, गणेश जी का मंदिर, संतोषी माँ का मंदिर, वैष्णो माँ का मंदिर, चिंतपूर्णी माँ का मंदिर, जैसे सभी मंदिरों में अलग अलग दीपक और दिया और बाती का नेक करना है। अगर आप अलग अलग मंदिरों में जाएंगे तो उसका फल आपको अलग अलग ही मिलेगा। इसके बाद संकल्प लें। सबसे पहले जो भी सामान आपने देना है उसे एक जगह पर इकट्ठा कर लें।
उस सारे सामान ऊपर थोड़ा थोड़ा जल का छींटा लगाएँ। इसके बाद रौली का छींटा लगाएँ। उसके बाद थोड़ी थोड़ी मौली छोड़ेंगे। कहते हैं ऐसा करने से हमारा दान स्वीकार माना जाएगा। उसके बाद आप संकल्प लें। संकल्प आपने ऐसे लेना है, सबसे पहले हाथ में मौली लेंगे, फिर चावल लेंगे, फिर थोड़ी रौली लेंगे, फिर थोड़ा जल लेंगे। इस तरह हाथ में सब चीज़ों लेकर जो भी आप सामान देने जा रहे हैं उस सामान के ऊपर से पांच बार या सात बार गवाना है। अब हमने बोलना है असो मासो तमासो, फिर अपना नाम बोलें, फिर बोलें बेटा बेटी की माँ, बाई की बहन, दोता दोती की नानी, पोता पोती की दादी। मकर संक्रांति के दिन मैं दिया बाती का ये नेक करने जा रही हूँ। हे विष्णु भगवान, ये नेक स्वीकार करें। इस नेक में मैं चौदह बाती के पैकेट घी गुड़ देने जा रही हूँ। मेरा ये दान स्वीकार हो। फिर सबके ऊपर वो संकल्प किया हुआ जल उस सामान ऊपर छोड़ देंगे। इसकी शुरुआत आप गणेश जी के मंदिर से ही करें। उसके बाद भगवान शिव जी के मंदिर में जाएं, संतोषी माता के मंदिर में जाएं, श्री वैष्णो देवी के मंदिर में जाएं। इसी तरह आप सभी मंदिरों में ये दिया बाती का नेक करना है। ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। आप मकर संक्रांति के दिन ये नेक अवश्य करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.